Hello friends, this is Nainraj and welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों की ये डिमांड रहती थी कि सर आप हमें बताओ कि dollar कैसे ख़रीदते हैं dollar. फ्रेंड्स, अभी मैंने आपको उसी पे ये वीडियो लाई है कि आप dollar binance से कैसे ख़रीदोगे और कैसे आप खुद का टॉपअप करोगे। अभी के बाद हम ज़्यादातर टेक्निकली चीज़ों पे ज़्यादा जोर देंगे, जिससे आप सीखो कैसे आप खुद टॉपअप करोगे और ख़ुद ही आप अपनी आईडी को जो है यहाँ पे एक्टिवेट कर पाओगे, अपना पैकेज जो है वो परचेज़ कर पाओगे। तो फ्रेंड्स, अभी हम आ चुके हैं यहाँ पे binance पे। तो फ्रेंड्स, अभी binance पे क्या होगा कि हम यहाँ पे आपको कुछ dollar खरीद के दिखाएंगे कि dollar कैसे खरीदे जाते हैं। बहुत सारे लोगों की ये डाउट रहती है कि dollar सर आपको 80 81 का dollar चल रहा है, वो क्या करते हैं, वो गूगल पे देखते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि dollar तो अभी 80 81 का चल रहा है, ये हमसे ज़्यादा पैसे तो नहीं ले रहे हैं। अभी फ्रेंड्स, सारा कुछ इस वीडियो में आपको लाइव दिखेगा, सारा कुछ आपको यहाँ पर पता चलेगा कि dollar कैसे मिल रहा है और binance पे क्या क्या चीज़ें जो है वो मेन मेन रहती हैं। तो फ्रेंड्स, जब आप binance को ओपन करते होंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिख रहा होगा। अभी तक फ्रेंड्स आपने जो भी इंटरफेस देखा, यूट्यूब पे आपने वीडियो अगर देखी होगी तो आपको ऐसा खुल रहा होगा, आपको सिर्फ ये तीन ही ऑप्शन आ रहे होंगे, एक वॉलेट का, दूसरा एक्सचेंज का, तीसरा जिसपे आप सिर्फ स्लाइड चेक करोगे। अब फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो यूट्यूब पे वीडियोज़ होती है वो दूसरा ऐप है, वो प्रो वाला है, हमारे पास जो है ये कम है कि क्या है, ये सारा जो है बहुत सारे लोग यहाँ से भी कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल कुछ नहीं है, ये है आपके पास लाइट और आपने प्रो, एक ही ऐप है इनका और एक ही ऐप से लाइट भी और प्रो भी होता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। अभी फ्रेंड्स हम चलते हैं इस वीडियो में। अभी फ्रेंड्स आप देखिए, सबसे पहले आपको ऊपर दिख रहा होगा जिस पे आपको आप अपनी प्रोफाइल लगाते हो, आपको वो आइकन दिख रहा होगा। इस आइकन पे हम क्लिक करते हैं। अभी फ्रेंड्स हम आपको ये चीज़ दिखाई, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आ गया binance लाइट। अभी फ्रेंड्स ये binance लाइट पे जैसे आप इसको ऑन रखोगे तो आपको सिर्फ तीन ही ऑप्शन आगे दिखाई देंगे। जैसे आप इसको ऑफ करते हो, अभी मैं इसको ऑफ करके दिखाता हूँ। अभी फ्रेंड्स जैसे इसको ऑफ कर दिया, आप देखिए आपके सामने वो इंटरफेस जो है वो आ गया। यहीं पे कुछ लोग जो है बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन वो यहीं पे जो जाके कंफ्यूज हो रहे होंगे। अभी फ्रेंड्स आपने कुछ नहीं करना, ये ऐसे ही आता है। आप देखिए अब आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ गया, वॉलेट भी आ गया, आपका होम पेज आ गया। अभी फ्रेंड्स अगर आपने पहली बार सिर्फ अकाउंट बना दिया, इसमें अपना PAN card, Aadhaar card verify करा दिया है, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं आपको बता दूं। यहाँ पे जब भी किसी को आप पेमेंट करोगे, जो आपने binance पे नाम रखा है या जो आपने यहाँ पे ऐड किया हुआ है अपना नाम, उसी बैंक अकाउंट से आपने जो है वो पेमेंट करनी है। ऐसा नहीं जैसे गूगल पे से हम पेमेंट करते हैं, मैंने आपको करनी है तो मेरा नाम फॉर एग्जांपल XYZ है तो मैंने आपको BCD के नाम से जो है वो पेमेंट कर दी, ऐसा बिल्कुल यहाँ पे नहीं रहता। और यहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है। तो फ्रेंड्स आपने इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अभी फ्रेंड्स मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ से आपने जो है पहले पेमेंट जो है अपनी ऐड करनी है, ताकि जिससे आप जो है दूसरे को सेंड कर पाओ। अभी फ्रेंड्स सबसे पहले आपने अपनी प्रोफाइल पे यहाँ पे होम पे ऊपर प्रोफाइल आपको दिख रही होगी, प्रोफाइल पे ऐड करना है।
अभी फ्रेंड्स यहाँ पे आपने जाना है जहाँ से आप पेमेंट जो है अपनी ऐड करोगे। अभी यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल करते हैं, पेमेंट मेथड आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे पेमेंट मेथड पे जाते हो तो पेमेंट मेथड पे आपको यहाँ पे बताता है कि ऐड पेमेंट मेथड। अभी देख सकते हो हमारा P2P payment method जो है वो ऐड किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने UPI जो है वो ऐड की हुई है। आप दूसरे UPI दूसरे भी मेथड आप जो है यहाँ पे ऐड कर सकते हो जिससे आप जो है वो पेमेंट करना चाहो। तो ये फ्रेंड्स बिल्कुल ईजी है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, Binance पे अकाउंट बनाने से पहले Binance में सिर्फ एक ही बार अकाउंट बनता है और वो एक ही बार वेरीफाई होता है। तो आपने जो ये अकाउंट बना रहे हो ये पूरा लाइफ टाइम के लिए आपका अकाउंट चलेगा। अगर आपने कोई भी गलती की, फॉर एग्जांपल आपका जो है नंबर आपने कहीं बंद हो गया या आपकी जो है मेल कहीं गुम हो गई, तो फिर बहुत ज़्यादा यहाँ पे लफड़ा रहता है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी हाई है। तो जब भी आप अपना अकाउंट बनाओ तो आप ये चीज़ ध्यान पे रखो कि आपका जो फ़ोन नंबर एक ही होना चाहिए, मेल आपकी एक होनी चाहिए जिससे आप जो है इसे यूज़ कर पाओ। और बैंक अकाउंट भी आपने अपना ही मेथड ऐड करना है। ऐसा नहीं कि आप अपने पापा के नाम पे आपने Binance अकाउंट बना दिया और पेमेंट आप अपने नाम से करो अपने अकाउंट पे, बिल्कुल नहीं। अकाउंट भी आप ही का होना चाहिए, सारी चीज़ें आप ही की होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स अभी हम बिल्कुल भी देर ना करते हुए अब आपको लेके चलते हैं कि कैसे आप जो है यहाँ पे P2P जो है आप जो है यहाँ पे dollar खरीदोगे। सबसे पहले हम आपको dollar जो यहाँ पे खरीदना दिखाएंगे। अभी सबसे पहले फ्रेंड्स आपने यहाँ पे जाना है अपने वॉलेट पे। अभी हम अपने होम पे हैं तो आपने अपने वॉलेट पे जाना है। वॉलेट पे जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपने फंडिंग पे जाना है। दूसरा ऑप्शन आप ऊपर देख रहे होंगे, जैसे आप फंडिंग पे गए, फंडिंग के बाद फ्रेंड्स आपके सामने नीचे जो है ऑप्शन दिख रहे होंगे डिपॉजिट, विड्रॉल, ट्रांसफ़र। आपने किसी भी ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है। उसके नीचे जो आप देख रहे होंगे कि P2P करके आपको ऑप्शन होगा, जहाँ पे पे और गिफ्ट कार्ड के पीछे नहीं आ रहा P2P option करके, P2P option पे आपने क्लिक करना है। अभी फ्रेंड जैसे आपने P2P पे ऑप्शन पे क्लिक किया तो आप देख रहे हो यहाँ पे हमें dollar जो है वो आ गए। अभी आपने यहाँ पे देख रहे हो कि बहुत सारे जो मैंने पहले अकाउंट ओपन यहाँ पे दिख रहे हैं कि जो भी जिससे भी हमने dollar खरीदने हैं, बहुत सारे अकाउंट आपको रिस्ट्रिक्टेड दिख रहे हैं। रिस्ट्रिक्टेड का ये मतलब है कि या तो उन्होंने कोई गलत यहाँ पे आपने इनको पेमेंट भेजी और इन्होंने dollar यहाँ से नहीं भेजे तो तब भी अकाउंट रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। अगर आप अपने Binance अकाउंट को बार बार लॉगिन या लॉग आउट कर रहे हो तब भी आपको रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। आप अगर बार बार ऑर्डर जो है यहाँ पे कैंसिल करोगे तो तब भी आपको रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। तो आपने ये सारी चीज़ों का ध्यान में रखना है कि आपने कोई ऐसा नहीं करना है जिससे आपका अकाउंट जो है वो रिस्ट्रिक्टेड हो जाए। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे हमें जब dollar खरीदने हैं तो यहाँ पे आपने सबसे मेन चीज़ जो देखनी है, आपको यहाँ पे मैं दिखाऊंगा थोड़ा जूम करके। आप यहाँ पे देख रहे होंगे फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे परसेंटेज आपको एक दिखती है नीचे। देखो आप, अगर आप यहाँ पे देखोगे सबसे पहले आपको प्राइस दिख रही होगी $86 जो है 86 का यहाँ पे दिखा रहा है। उससे नीचे आप देख रहे हो, लेकिन ये पेमेंट किससे लेगा, IMPS। हमारे पास ये नहीं है, हम जो पेमेंट करते हैं वो UPI से करते हैं। अभी फ्रेंड्स dollar का जो रेट है वो कभी कभी नीचे और अप डाउन होता रहता है। अगर आप 86 से ले रहे हो तो आपकी जो है यहाँ पे लिमिट आप देख सकते हो कि आपने कितनी लेनी है, यहाँ पे पूरा लिमिट लिखी हुई है।
तो आपको अगर आप 78,000 से ज़्यादा ले रहे हो, 78,000 से स्टार्टिंग है अगर आपकी लेने की, तो तब जाके आपको 86 के जो है यहाँ पे dollar मिलेंगे। लेकिन हम तो कभी कभी $100, $200 या $300 हमारे तो मोस्टली ऐसे रहते हैं। जब ज़्यादा dollar होता है तब भी आपको 86 प्लस में ही मिलता है, यहाँ पे 86 के नियर ही जो रहता है। अभी फ्रेंड्स आप देखो दो अकाउंट रिस्ट्रिक्टेड है। अभी मैं आपको नीचे अकाउंट दिखाता जाऊँगा जिससे हमने सबसे ज़्यादा ट्रेड देखने हैं। आप इनके ट्रेड देखोगे, किसी के 8 है, किसी के 16 है, हमने और आगे परसेंटेज भी आपको दिख रही होगी। मैक्सिमम जो आपका रहता है, आपने ट्रेड जो देखना है वो 87%, 88, 89, आपने 87 से अब ही यहाँ पे जो है वो ट्रेड करना है किसी से अगर dollar खरीदने हैं। क्यों फ्रेंड्स मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कहीं रिस्ट्रिक्टेड के बहुत सारे चांसेस रहते हैं, ऐसा ना हो कि आपके जो है यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट हो जाएँ। अभी फ्रेंड्स हम यहाँ पे जाएंगे, अभी आप देख रहे हो $1000 के जो है यहाँ पे हम ट्राई करेंगे कि $1000 के, क्योंकि हमें ज़्यादा नहीं चाहिए, तो 1000 रुपये के हम जो है यहाँ पे dollar ख़रीदेंगे। आपने सबसे पहले अमाउंट पे डाला कि आपको कितने के चाहिए, जैसे आप डालते हो और आपने यहाँ से देखो मेथड बता रहा है कि कौन से मेथड से आप जो है वो पेमेंट करोगे। तो हम जो है यहाँ पे यूपीआई से करते हैं क्योंकि यूपीआई ज़ीरो चार्जेस रहती है। आप यहाँ पे जो है कंफर्म कीजिए, अगर आपकी यूपीआई लिमिट लेकिन 1 लाख तक रहती है फ्रेंड्स, आपने वो भी देखना, अगर आप 1 लाख से ज़्यादा कर रहे हो तब जाके आप इससे नहीं कर सकते हो। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखते हैं, आप देखो जिसका ट्रस्ट रेट जो है वो सबसे ज़्यादा रहेगा, जैसे 97 से अब ही आपने रहना है, 97, 98, 99 आप देख सकते हो। अगर 99 वाले भी करें तो आप देखो रिस्ट्रिक्टेड मैं आपको एक दिखाऊंगा, यहाँ पे देखो 96 वाला भी अकाउंट जो है वो रिस्ट्रिक्ट किया गया है। यहाँ पे 99 वाला भी जो है वो रिस्ट्रिक्ट किया जाता है अगर आप कोई भी यहाँ पे जो है वो मिस्टेक करते हो। अभी फ्रेंड्स हम पहले देखते हैं जिसके सबसे ज़्यादा ट्रेड होंगे, हम वो किसी एक को सिलेक्ट करते हैं। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे हम किसी एक पर्सन को सिलेक्ट करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि उस पर आपने क्या क्या चीज़ें जो है वो ध्यान पे रखना है। अभी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारे एक पार्टनर है, मैं आपको थोड़ा सा फिर से बैक लेके चलता हूँ ताकि आपको दिखे कि एक ट्रस्टेड आपने कैसे चुनना है। अभी फ्रेंड्स आप ये देखोगे, अभी फ्रेंड्स देखिए आपने एक पार्टनर यहाँ पे हमने चुना, हमने देखे इसके ट्रेड जो है यहाँ पे अगर इसके ट्रेड देखोगे 1208 इसने ट्रेड कर दिए और 100% है। हम हमेशा इसी को चुनेंगे क्योंकि ये ज़्यादातर हमारे लिए सेफ रहेगा। अभी हम यहाँ पे बाय पे क्लिक करेंगे। अभी जैसे फ्रेंड्स आपने बाय पे क्लिक किया तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आपने अमाउंट अपना एंटर करना है, तो मैं लिख लेता हूँ मुझे 1000 के चाहिए। अभी यहाँ पे आपने जैसे यहाँ पे अमाउंट कर दिया उसके आपने यहाँ पे टिक करना है बाय विद ज़ीरो फी।
अब फ्रेंड जैसे आपने ये चीज़ यहाँ पे की तो यहाँ पे ये पूछेगा, देखिए यहाँ पे आपने सबसे पहले चैट के ऑप्शन पे जाना है। अब आप चैट के ऑप्शन पे गए तो यहाँ पे ऑटो मैसेज आता है, तो आपने क्या पूछना है इसे, हेलो are you online, कि क्या आप ऑनलाइन हो। अगर फ्रेंड्स कोई ऑनलाइन हो तभी आपने पेमेंट करनी है, अगर कोई ऑनलाइन ना हो तो तब भी आपने पेमेंट नहीं करनी है। अभी जैसे आपने चैट से थोड़ा बैक आना है, क्योंकि आप चैट पे रहोगे तो आपको चैटिंग नहीं दिखेगी। फिर से आपने वहीं पे आ जाना है, एक स्टेप आपने बैक लेना है। जैसे वो मैसेज करेगा तो चैट पे आपको 1 दिखेगा। अभी फ्रेंड्स आप देख रहे हो यहाँ पे हमारा जो है वो मैसेज जा चुका है, लेकिन वहाँ से अभी कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है। अभी हम रिस्पॉन्स का वेट कर रहे हैं कि क्या वहाँ से रिस्पॉन्स आता है या नहीं आता है। अगर फ्रेंड्स रिस्पॉन्स आता है तो ठीक, अगर रिस्पॉन्स नहीं आता है तो हमें दूसरा ट्रेडर जो है वो चुनना पड़ेगा जिससे हम दूसरे से dollar जो है ये खरीदेंगे। अभी फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैसेज आ चुका है। अभी हम चैट पे जाते हैं तो देखते हैं, यस देखिए यहाँ पे ये बता रहे हैं I am online, तो ओके वेट। अभी फ्रेंड्स हम यहाँ पे क्या करेंगे, अभी हमने पेमेंट करनी है। तो अभी फ्रेंड्स आपने पेमेंट करने के लिए इनका यूपीआई मेथड जो है वो लेना है। आप यहाँ पे देखिए जैसे आपने पेमेंट मेथड पे किया तो यूपीआई इनकी आपने यहाँ से कॉपी कर लेनी है। अभी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे यूपीआई आई, आपने यूपीआई को कॉपी किया। अब यूपीआई को जैसे आप कॉपी करते हो तो आपने कहाँ पे चले जाना है, आपने फ्रेंड्स यहाँ पे चले जाना है। अब अपने जहाँ से आपने पेमेंट करनी है, गूगल पे, फ़ोन पे, जहाँ से भी आप पेमेंट जो है वो करोगे। अभी फ्रेंड्स जैसे हम यहाँ पे आ गए अपने गूगल पे पे, तो अभी हम गूगल पे से उन्हें जो है वो पेमेंट करेंगे। यहाँ से आप देख सकते हो हम उन्हें पेमेंट करेंगे। तो थोड़ा आपको ब्लैक दिख रहा है, ये इसीलिए दिख रहा है क्योंकि हमें सिक्योरिटी रीज़न से, आपको पता है कि सिक्योरिटी रीज़न के लिए रखा हुआ है। हम एक बार पेमेंट करते हैं फिर आपको दिखाते हैं। अभी फ्रेंड्स हम इन्हें एक मिनट पेमेंट कर लेते हैं। इनके जो यूपीआई आईडी है उस पर हम भेज देते हैं, 1000 रुपये उनको भेज देते हैं। अभी फ्रेंड देखिए हमने उन्हें जो है वो पेमेंट कर दी है। पेमेंट करने के बाद आपने पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है। आपने पेमेंट का स्क्रीनशॉट ले लिया। अब आप फिर से binance पे चले गए। आपने फ्रेंड्स मिनिमाइज़ करके जाना है, बैक नहीं करना है। और फ्रेंड्स एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आपने पेमेंट जब तक नहीं करते हो तो ट्रांसफ़र नोटिफाई पे कभी तक आपने क्लिक नहीं करना है। अभी देखो हम पेमेंट करेंगे, जैसे हम इन्हें फ़ोटो भेजेंगे कि हमारी पेमेंट हो गई, उसके बाद ही हम जो है इन्हें ट्रांसफ़र नोटिफाई पे करेंगे कि हमारी पेमेंट हो गई। और फ्रेंड्स यहाँ पे टाइम लिमिट भी दी होती है, मैं पहले फ़ोटो जो है वो यहाँ पे शेयर करता हूँ। अभी ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पे टाइम लिमिट दी हुई है कि 11 मिनट आपके पास है, आप पेमेंट जो है वो कर सकते हो। अगर आप पेमेंट बार बार अगर ऐसे कर रहे हो, टाइम पे अगर पेमेंट नहीं कर रहे हो, आपका अकाउंट तब भी जो है वो बैन हो जाएगा। अभी फ्रेंड्स आपने जैसे इन्हें पेमेंट की और इनको चैट में आपने स्क्रीनशॉट भेजा, उसके बाद आपने ट्रांसफ़र नोटिफाई सेलर पे क्लिक करना है ताकि आप इन्हें नोटिफाई कर दो कि हमें जो है आपको पेमेंट कर दी। अभी फ्रेंड्स देखिए इनके पास कितने मिनट बचे, यहाँ पे 13 मिनट बचे। और आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, गलती से भी आपने कहीं यहाँ पे देखिए आप अपील जो रहता है, अपील पे गलती से भी क्लिक नहीं करना है। अगर ये टाइम के बिना भी वहाँ पे टाइम जो है इन्हें और मिल जाता है, अगर ये पेमेंट आपको नहीं करते बाई चांस तो उसके बाद ही आप जो है अपील पे करते हो। लेकिन फ्रेंड्स आप देखिए यहाँ पे इन्होंने हमें $11 जो है वो भेज दिए हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप जो है यहाँ पे dollar जो है वो खरीद सकते हो। तो अभी फ्रेंड्स हम आपको दिखाएंगे कि आपके वॉलेट में कहाँ पे आपने चेक करने हैं जो आपने खरीदे। अभी फ्रेंड्स आप देख सकते हो 1000 रुपीज़ में हमें जो है यहाँ पे $11 मिले, 11 पॉइंट समथिंग। और ये फ्रेंड्स शुक्र करो अभी शाम के टाइम हम कर रहे हैं, अभी आप देख रहे हो रात के 11 बज चुके हैं। अगर हम दिन के टाइम करते हैं तो ये कभी 87 प्लस में चले जाता है। अभी फ्रेंड्स आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपने अपने वॉलेट पे जाना है और एक बार आपने रिफ्रेश करना है फंडिंग पे जाके। जैसे आप रिफ्रेश करते हो तो देखिए यहाँ पे हमें जो है $13 चढ़ गए, हमारे जो है $2 पहले भी थे, यहाँ पे आपको $13 जो है वो चढ़ गए हैं। तो फ्रेंड्स अभी मैंने आपको ये चीज़ दिखाई यहाँ पे कि कैसे आप किसी से dollar जो है अगर आपने ख़रीदना है तो कैसे ट्रेड लगा सकते हो। बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन बहुत ज़्यादा सिंपल होने के साथ साथ में रिस्ट्रिक्शन भी बहुत सारी है। आपने बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। जैसे सबसे पहले ट्रेड, जिसके साथ आप ट्रेड कर रहे हो तो मेक श्योर उसने अच्छे ट्रेड लगाए हों, उसका अकाउंट जैसे रिस्ट्रिक्टेड आपने देखा, अगर आप कोई गड़बड़ी कर रहे हो तो आपका अकाउंट खुद भी रिस्ट्रिक्टेड हो सकता है। फॉर एग्जांपल आपने पेमेंट करने के पहले अगर नोटिफाई पे गलती से क्लिक कर दिया तो फिर अगर उसने रिपोर्ट मार दी तो आपका अकाउंट तब भी बैन हो जाएगा। अगर आपने सिर्फ ऑर्डर लगा के रखा और ऑर्डर को कैंसिल भी नहीं कर रहे हो और आप सिर्फ लगा के रख रहे हो और पेमेंट नहीं कर रहे हो तो अगर तब भी रिपोर्ट मारेगा वो। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। तो इन सारी चीज़ों से आपने जो है यहाँ पे dollar खरीदने, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ईजी तरीके से आप यहाँ पे खरीद सकते हो। बस सिर्फ आपने एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई यहाँ पे मिस्टेक ना करें, क्योंकि binance का अकाउंट एक ही बार मिलता है और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन बहुत सारी है। तो फ्रेंड्स अभी मैंने आपको आपका वॉलेट दिखाया, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। चेक करने के बाद फ्रेंड्स अभी हमारी जो दूसरी वीडियो आएगी उससे मैं आपको दिखाऊंगा कि मायो ट्रेड में आप यहाँ पे अगर आपके पास dollar खरीदे हुए हैं तो आप कैसे उन्हें जो है वो डिपॉजिट कर सकते हो अपने ये जो हमारा मायो ट्रेड का अकाउंट है उसमें आप कैसे पैसे जो है वो ले सकते हो। Thanks for watching this video, meet you in the next video, till then take care, bye bye.